आज हम लोग डिस्कस करेंगे Epididymitis के बारे में। दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर वैभव प्रताप सिंह है।
जो होता और मैं आप सभी लोग
ये हमारे जो scrotum होते हैं, हमारा जो टेस्टिस होता है, उसके बगल में एक ऐसे स्ट्रक्चर होता है, कॉमा शेप्ड स्ट्रक्चर होता है।
Epididymitis है।
दोस्तों आपको स्वेलिंग हो जाएगी, एक जो आपका टेस्टिस होता है, जो अंडकोश होता है, उसमें स्वेलिंग हो जाएगी।
इसका काम बना लेते हैं।
उसके अलावा वो ब्लड टेस्ट लिखेंगे सीबीसी ये देखने के लिए कि जो इन्फेक्शन है तो कितना इन्फेक्शन है, जो आपका टीएलसी काउंट है बढ़ा है तो कितना बढ़ा है। हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे Epididymitis के बारे में। दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर वैभव प्रताप सिंह और मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं हमारे चैनल Friendly Doctor पे। तो दोस्तों Epididymitis जो होता है, ये हमारे जो scrotum होते हैं, हमारा जो टेस्टिस होता है, उसके बगल में एक ऐसे स्ट्रक्चर होता है, कॉमा शेप्ड स्ट्रक्चर होता है। इसका काम होता है हमारे टेस्टिस में जो भी फ्लूइड जो प्रोड्यूस हो रहा होता है उसको ये ऊपर तक ट्रांसमिट करता है, पहुंचाता है। तो ये जो एपिडिडाइमिस होता है, जैसे ये नॉर्मल है, दो एपिडिडाइमिस होते हैं बॉडी में, दो टेस्टिस होते हैं बॉडी में, कई बार ये सोलन अप हो जाता है, इसमें इन्फेक्शन हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, ये एक तरीके का सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसऑर्डर है, ये एक तरीके का एसटीडी है और इसका इलाज बहुत ही आसान है। इसको होने पे कोई भी घबराने की आवश्यकता नहीं होती है और मैं पूरा वीडियो देखिएगा तो सारी बातें आपको वन बाय वन बताऊंगा। दोस्तों क्या Symptoms आ सकते हैं कि आप इशारा करें कि आपको Epididymitis है। दोस्तों आपको स्वेलिंग हो जाएगी, एक जो आपका टेस्टिस होता है, जो अंडकोश होता है, उसमें स्वेलिंग हो जाएगी, उसमें आपको लगेगा कि थोड़ा बहुत पानी भर गया है, उसको टच करने पे पेन होगा और आपको यूरिन रिलेटेड लगेगा कि बार बार यूरिन जाना पड़ रहा है, यूरिन आपको लगेगा कि मेरे यूरिन में कहीं ना कहीं इन्फेक्शन तो नहीं होगा, तो यूरिन रिलेटेड Symptoms आएंगे। कई बार हो सकता है आपको यूरिन में ब्लड भी आ सकता है या आपके पेनिस से डिस्चार्ज वगैरह भी आ सकता है। ये थोड़े Symptoms होते हैं तो कोई भी आदमी डर जाएगा। तो ऐसा बहुत कॉमन है कि आपको सिर्फ Epididymitis हो, जो बहुत ही आसानी से ट्रीटेबल है। दोस्तों फिर अगर बात करें कि कैसे आप अगर ये सारे Symptoms आ रहे हैं तो कैसे Diagnosis बनाएं, तो दोस्तों सबसे पहले तो ब्लड टेस्ट। आप सबसे पहले कौन से डॉक्टर को दिखाएंगे? यूरोलॉजी। आप फिजिशियन को दिखा सकते हैं, एमडी मेडिसिन को दिखा सकते हैं, बट जो एकदम स्पेशलिस्ट है इसका वो होता है यूरोलॉजिस्ट। एमसीएच यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर जो होते हैं तो उनका मेन एक्सपर्टीज होता है इस बीमारी के बारे में। तो दोस्तों अगर बात करें तो वो एग्जामिन करेंगे आपको, यूरोलॉजिस्ट आपको टेस्टिस को और एपिडिडाइमिस को एग्जामिन करेंगे और मोस्ट लाइकली वो वहीं पे Diagnosis बना लेते हैं। उसके अलावा वो ब्लड टेस्ट लिखेंगे सीबीसी ये देखने के लिए कि जो इन्फेक्शन है तो कितना इन्फेक्शन है, जो आपका टीएलसी काउंट है बढ़ा है तो कितना बढ़ा है, कहीं इतना तो नहीं कि सेप्सिस टाइप की सिचुएशन हो रही हो। तो उस पर डिसीजन मेकिंग होगा कि एडमिट करके इलाज करा जाएगा आपका कि ओपीडी बेसिस पे ही आपका इलाज हो जाएगा। उसके अलावा दोस्तों यूरिन की टेस्ट, यूरिन का कल्चर कराया जा सकता है, क्योंकि कौन सा ऑर्गेनिज्म, ये एक तरह का दोस्तों इन्फेक्शन होता है Epididymitis, एक तरीके का, अगर आम भाषा में बोले तो एपिडिडाइमस का एक तरीके का इन्फेक्शन होता है। तो कौन सा ऑर्गेनिज्म है उसके लिए कल्चर कराया जाएगा, उसके हिसाब से आपको एंटीबायोटिक दी जाएगी। दोस्तों बहुत सारे लोगों में ये ठीक नहीं हो रहा होता, क्रॉनिसिटी मतलब ये क्रॉनिक हो जाता है कि लंबे समय तक Symptoms हो रहे होते हैं तो ऑब्जर्व किया जाता है कि हो सकता है टीबी भी हो, तो ये टीबी भी इसका कारण होता है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको urine culture, urine test, blood test, इन सब की रिपोर्ट्स में मिल जाएगा। इसी का वो जो आपका डॉक्टर होगा वो स्टडी करेगा। फिर दोस्तों बात करते हैं तो पैथोलॉजी की जांचें हो गई, फिर दूसरी होती है रेडियोलॉजी की जांच। रेडियोलॉजी की जांचों में दोस्तों इस प्रकार से ये जैसे नॉर्मल एपिडाइमस है, नॉर्मल ये स्ट्रक्चर है, उसमें इस तरीके से ये सोलन अप हो जाएगा और इतना उसमें जो ब्लड फ्लो है, जो कलर दिख रहा है ये सारा ब्लड फ्लो है, इतना उसमें ब्लड फ्लो बढ़ जाएगा। अल्ट्रासाउंड का एक तो रोल ये हो गया, साथ ही साथ ये देखने के लिए भी होता है कि कहीं वो टेस्टिस को भी तो ये जो इन्फेक्शन है कहीं वो पस तो नहीं बना लिया है, कोई एब्सेस टाइप तो नहीं बना लिया है कि सर्जरी करनी पड़ जाए, इसको एब्सेस बन गया तो उसको ड्रेन करना पड़ेगा, या ये इतना तो नहीं हो गया है कि जो हमारी टेस्टिस होती है उसका ब्लड फ्लो ही कॉम्प्रोमाइज कर, कई बार बहुत रेयर होता है, कॉम्प्लिकेशन हो जाती है कि आपके जो टेस्टिस होता है उसी को ये खराब कर देगा, उसका ब्लड फ्लो रोक देगा, टेस्टिस में इस्कीमिया कर देगा, टेस्टिस में इन्फार्क्ट बन जाएगा। तो क्या इतना ऐसा तो नहीं हो रहा है? तो ये सब जानकारी के लिए जो अल्ट्रासाउंड होता है वो टेस्ट एडवाइस किया जाता है, यूएसजी, अल्ट्रासाउंड और उसके साथ डॉपलर। डॉपलर जो ये हम जो कलर फ्लो देख रहे थे इसके लिए टेस्ट एडवाइस कर दिया जाएगा। ठीक है, तो मेन इसका रोल होता है कि कोई कॉम्प्लिकेशन तो नहीं हो रहा है, कहीं कोई सर्जरी की नीड तो नहीं है, इसके बारे में इंफॉर्मेशन के लिए हेल्पफुल होगा अल्ट्रासाउंड का टेस्ट। दोस्तों Treatment बहुत ही सिंपल है, आप एंटीबायोटिक्स का कोर्स आपको दिया जाएगा, जो मैं बता रहा था ऑर्गेनिज्म को आइडेंटिफाई करके कौन सा ऑर्गेनिज्म रिस्पॉन्सिबल है उसके हिसाब से आपको Treatment दिया जाएगा, एंटीबायोटिक का कोर्स दिया जाएगा। एंटीबायोटिक का कोर्स आपको बीच में नहीं छोड़ना है, नहीं तो बीमारी रिकर दोबारा हो जाएगी। आपको पूरा जो Treatment आपका जो डॉक्टर बता रहा है पूरी तरह से कंप्लीट कोर्स लेना है, आप हेल्दी हो जाएंगे। कई बार कॉम्प्लिकेशंस हो जाती हैं तो उस स्थिति में आपको सर्जरी की आवश्यकता पड़ सकती है, वो भी आपका डॉक्टर गाइड कर देगा कब करानी है। रेयरली आवश्यकता पड़ती है, यूजुअली नहीं पड़ती, तो घबराएं नहीं। और दोस्तों आप कुछ होम रेमेडीज़ हैं जो कर सकते हैं दवाई के साथ साथ, ये नहीं सिर्फ होम रेमेडी कर रहे हैं, दवाई के साथ साथ scrotum को सपोर्ट करें, अच्छा जो अंडरगारमेंट्स हैं वो पहने, स्क्रोटल सपोर्ट के लिए बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं मार्केट में, ठीक है। और अपना जो टेस्टिस वाला जो scrotum का इलाका है उससे आप कोल्ड सिकाई कर सकते हैं, उसको रेस्ट दे सकते हैं, उसको एलिवेटेड रख सकते हैं। दोस्तों ये सारा कंसाइज में मैंने Epididymitis के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे दिया। अभी भी दोस्तों कोई भी अगर क्वेरी है तो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में जाके पूछ सकते हैं। ये वीडियो दोस्तों किसी ज़रूरतमंद को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा ताकि उसको हेल्प हो जाए, और इसको ज़रूर लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you friends, stay healthy, stay happy.